सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी मज़ेदार चावल के आटे से बनने वाले नमकीन नमक पारे की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। रेसिपी शुरू करने से पहले दोस्तों मेरा आप सभी से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हों तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए Bell आइकन को भी प्रेस करिएगा। तो आइए देखते हैं ये चावल के आटे से बनने वाले नमक पारे हम कैसे बनाएंगे। चावल के आटे के नमक पारे बनाने के लिए सबसे पहले हम चावल का आटा बना के तैयार कर लेंगे। हमने यहाँ पर हाफ के जी चावल को रात भर के लिए भिगो दिया था। आप इसे पाँच छः घंटे पहले भी भिगो सकते हैं, तब भी ये फूल जाएगा। अब हम चावल को पानी से छान करके अलग कर लेंगे। हमने यहाँ पर ये छन्नी ली है, छन्नी से हम चावल के पानी को छान लेंगे। इसे छानने के बाद हम इसे एक कॉटन के कपड़े पर फैला देंगे सूखने के लिए। हम इसे धूप में नहीं सुखाएंगे, इसे हम आधा घंटे के लिए पंखे की हवा में सुखाएंगे रूम टेम्परेचर पर। अगर आप चाहें तो इसे हल्की धूप में सुखा सकते हैं, लेकिन धूप में आप इसे ज़्यादा मत सुखाइएगा, नहीं तो ये कड़क हो जाएंगे तो पीसने में आपको प्रॉब्लम आएगी। अब इसे हम इस कॉटन के कपड़े पर फैला देंगे पतला। इसे फैलाने के बाद इसके पानी को हम सूखने देंगे। जब इसका पानी सूख जाएगा तब इसे हम ग्राइंडिंग जार में डालकर पीस लेंगे महीन। और ये चावल का पानी सारा सूख गया है, हमने इसे इस बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसे हम पीस लेंगे। और ये लीजिए, हमने सारे ही चावल को पीस करके तैयार कर लिया है। आटा हमारा बहुत ही बढ़िया से बनके तैयार हुआ है। इसे पीसने के बाद हमने इसे छन्नी से छान लिया था ताकि इसमें चावल के बड़े कण ना रह जाएं। अब इसे हम पका लेंगे। तो उसके लिए हमने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हम डाल देंगे थ्री टेबल स्पून के लगभग तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं इस नाश्ते को बनाने के लिए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे डेढ़ गिलास के लगभग पानी। हमने यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर पर पानी को लिया है। पानी डालने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून अजवाइन एक अच्छे फ्लेवर के लिए। आप यहाँ पर अजवाइन की जगह पर जीरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी बहुत बढ़िया टेस्ट आता है नाश्ते में। वन टीस्पून डाल देंगे हम यहाँ पर red chilli flakes. Red chilli flakes डालने से नाश्ते में बहुत बढ़िया टेस्ट और टेक्सचर आता है। वन टीस्पून स्वादानुसार नमक डाल दिया है। वन टीस्पून जाएगा इसमें हल्दी पाउडर। अब हम सारे मसालों को चलाते हुए पानी में अच्छे से मिला देंगे और इसे हम पानी के गर्म होने तक पकाएंगे। और ये हमारा पानी खौलने लगा है। अब हम इसमें डाल देंगे चावल के आटे को। चावल के आटे को डालने के बाद इसे हम चलाते हुए पकाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। चावल का आटा बहुत ही तेज़ी से थिक होना शुरू हो जाता है, इसलिए आप इसे बराबर चलाते रहिएगा। इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे, हाई फ्लेम पर नहीं पकाएंगे। चावल का आटा बहुत ही तेज़ी से जमना शुरू हो जाता है, इसलिए आप इसे कंटिन्यू चलाते रहिएगा। और ये चावल का आटा काफ़ी थिक हो गया, इसने सारा पानी सोख लिया है। अभी इसे हम लो फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए और पकाएंगे।
और ये मिक्सचर हमारा आटे का तैयार हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करके इसे हम हल्का सा ठंडा कर लेंगे। और ये मिक्सचर हमारा ठंडा हो चुका है। अब इसको हाथों से मसलते हुए हम थोड़ा सा गूँथ लेंगे आटे की तरह। हमने इसे गूँथ लिया है आटे की तरह। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा मैदा। आप यहाँ पर मैदे की जगह पर बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इसमें बाइंडिंग एजेंट का काम करेगा। जब हम नाश्ते को बनाएंगे तो ये बिखरेगा नहीं। मैदे को हम चावल के मिक्सचर के साथ में गूँथते हुए एक डो के फॉर्म में कर लेंगे। जिस तरह से हम रोटी के लिए आटा तैयार करते हैं गूँथ कर, उसी तरह से हमें इसका आटा तैयार कर लेना है। और ये हमने अच्छे से इसे गूँथ लिया है। इसे मसलते हुए हमने एकदम सॉफ्ट कर लिया है। अब हम नमक पारे बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले तो हम इसकी लोइयाँ काट करके तैयार कर लेंगे। लोइयों का साइज़ हम थोड़ा सा बड़ा रखेंगे। यहाँ पर हम आटे की एक लोई लेंगे, इसे हम बेलन से बेल लेंगे चौके पर रखकर। हमने बेलन में और चौके में पहले से तेल को लगा दिया था ताकि आटा हमारे बेलन में और चौके में ना चिपके। हम इसे रोटी की तरह बेल लेंगे। हम इसे बहुत ज़्यादा मोटा या पतला नहीं बेलेंगे, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। हमने इसे बेल लिया है। अब इसे हम एक कटर की हेल्प से काट लेंगे लंबाई में मठरी की तरह। अगर आपके पास इस तरह का कटर नहीं है तो आप इसे चाकू से भी काट सकते हैं या फिर आप इसे पिज़्ज़ा कटर से भी काट सकते हैं। हमने इसे मठरी की तरह लंबाई में काट लिया है। पीस से भी इसे हम काट देंगे। सेम प्रोसेस से हम सारे नमक पारे बना के तैयार कर लेंगे। हम इन्हें बनाते जाएंगे और इन्हें हम डीप फ्राई करते जाएंगे। हमने कढ़ाई में तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल गर्म हो गया है। तेल को हमने हाई फ्लेम पे गर्म किया है। गैस की फ्लेम को हमने अभी लो पे रखा है। अब हम इसमें नमक पारे डाल देंगे। इन्हें डालते हुए इन्हें हम फ्राई कर लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। एक बार में जितने नमक पारे कढ़ाई में आएंगे उतने हम डाल देंगे। इन्हें हम मीडियम टू लो फ्लेम पर सुनहरा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और ये हमारे नमक पारे एक साइड से सीख चुके हैं। अब इन्हें हम टर्न कर लेंगे। टर्न करने के बाद इसे हम दूसरी साइड से भी सिकने देंगे। इसे हम हाई फ्लेम पर नहीं फ्राई करेंगे, मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। अगर इसे हम हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ऊपर से लाल हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे और क्रिस्पी भी नहीं बनेंगे। इन्हें हम मीडियम टू लो फ्लेम पर अलटते पलटते हुए क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। और ये लीजिए, हमारे नमक पारे में बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है और ये अच्छे से क्रिस्पी भी हो गए हैं। अब इसे हम कढ़ाई से अलग कर लेंगे। इसे हम एक टिश्यू पेपर पर रखेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा तेल हो और सोख हो जाए। सेम प्रोसेस से बाकी के नमक पारे भी हम बनाते जाएंगे। इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। सेम प्रोसेस से हम बाकी के नमक पारे भी अलटते पलटते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। सर्दियों का मौसम हो या फिर शाम की चाय का वक्त हो या फिर बारिश का मौसम हो, कुछ ना कुछ तीखा और चटपटा खाने का मन करता ही है। हर रोज़ यही चिंता रहती है कि आज शाम की चाय के साथ में क्या बनाया जाए जो घर में सबको पसंद आए। तो आप चावल के आटे के नमक पारे बनाकर खाइए और घर में सबको खिलाइए, ये सबको बहुत ही पसंद आएंगे। और ये हमारे लास्ट बैच के नमक पारे भी फ्राई हो चुके हैं। अब इसे भी हम कढ़ाई से अलग कर लेंगे और इसकी हम प्लेटिंग कर लेंगे।
और ये लीजिए चावल के आटे के बहुत ही टेस्टी और करारे NamakPare बनके तैयार हैं खाने के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही कमेंट करके मुझे ये भी बताइएगा कि आगे आप कौन सी नई रेसिपी देखना चाहेंगे।
अगर आप हमारे चैनल में नए मेहमान हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। इसी तरह की नई वीडियो देखने के लिए Bell icon को भी प्रेस करिएगा और साथ ही अपने एक्सपीरियंस नीचे हमारे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.